इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे दुनिया का सबसे बड़ा Roadmap, आई मीन के java full stack development. इस पूरे Roadmap में आप इतनी चीजें पढ़ोगे, उसके बाद आपको कुछ भी करने की जरूरत नहीं है, पूरी लाइफ भी कुछ करने की जरूरत नहीं है। आप सारी चीजों में एक ब्रह्मास्त्र पढ़ रहे होगे, जिसके बाद आप बिल्कुल शांत से बैठ सकते हो और एक अच्छी जॉब कर सकते हो। लेकिन हम हमेशा कैसी चीजों को करेंगे कि एक फुल स्टैक होता है और एक मेरा बैक एंड होता है और एक मेरा फ्रंट एंड होता है। इन दोनों को मिला के मेरा एक full stack developer बनता हूं मैं। चलो, इस वीडियो में मैं आपको वो सारे रिसोर्सेज भी प्रोवाइड करवाऊंगा और वो सारी चीजें भी समझेंगे कि किस क्रम में चलना है, मुझे मुझे पढ़नी कैसे है चीजें। ऐसे नहीं पढ़ना कि मैंने सीधे एक दूसरा कोर्स पढ़ लिया, मैंने फिर पांचवा पढ़ लिया, ऐसे नहीं। हम एक वे में चलेंगे, एक अच्छी डायरेक्शन में चलेंगे, जहां से हम पूरा एक फुल स्टैक बनेंगे। चलो जी, अभी हम देखते हैं कि हमें पढ़ना क्या है, ठीक है। और ये भी मैं बता दूं आपको कि अगर आप इंटरनेट पे सर्च करोगे कि टॉप हाईएस्ट पेइंग जॉब्स, तो आपको फुल स्टैक ही मिलेगा, क्योंकि एक बंदे का काम करूंगा तो मुझे एक बंदे के पैसे मिलेंगे। कि अगर मुझे फ्रंट एंड आता है तो एक बंदे का काम हुआ, मुझे बैक एंड आता है तो एक बंदे का काम हुआ, मुझे दोनों आते हैं तो मैं फुल स्टैक हूँ, तो ऑब्वियसली पैसे ज़्यादा मिलने चाहिए और ज़्यादा ही मिलते हैं। तो full stack developer उन डेवलपर्स में, उन लोगों में आते हैं जिनको सबसे ज़्यादा पैसे मिलते हैं। चलो जी, अब देखते हैं कि हमें कैसे पढ़नी है, कौन सी कौन सी चीज़ें पढ़नी है। तो ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब आपने क्या करना है, देखो वो सारी चीज़ें जो मैंने पहले से पढ़ा रखी है। अब आप एक वीडियो का पैटर्न नोटिस कर रहे होगे कि सबसे पहले हमने जो पब्लिश की वो MySQL, Java, web development, फिर मर्न, फिर ये सारी चीजें हमने उस वे में मैं लेके जा रहा हूं कि मुझे एक full stack developer बनना है। तो आप धीमे धीमे देखोगे आपके पास सारी चीजें होंगी और मैं यहाँ पे अटैच कर दूंगा, ठीक है। और आप उस वीडियो पे जाके कंप्लीट Roadmap और कंप्लीट रिसोर्सेज डाउनलोड कर सकते हो। आप देखो, जहां तक जावा फंडामेंटल की बात है तो हमने एक लास्ट वीडियो में, वीडियो रिफ्लेक्ट हो रही होगी, ये हमें एक Roadmap मिला था और रिसोर्सेज के साथ कि एक एक चीज कहां से पढ़नी है। तो इसको मैं ज्यादा डिस्कस नहीं करूंगा, लेकिन आपको पता होगा बिकॉज आप वो वीडियो देख के आए हो, ठीक है। नहीं देखी है तो आई रिकमेंड जाके देख लो। तो ये कोर जावा और सेम एडवांस जावा, तो मैं ये मानता हूं कि आपने ये वीडियो देख ली और आपको ये पता है, ठीक है, क्योंकि हम ऑलरेडी इस पे बहुत सारा टाइम इन्वेस्ट कर चुके हैं। तो यहां से जाना, रिसोर्स डाउनलोड करना और मस्त से लग जाना काम पे। तो जावा फंडामेंटल पढ़ लिए मैंने, जावा पढ़ लिया मैंने, एडवांस जावा, कोर जावा, ये सारी चीजें कलेक्शंस वगैरह पढ़ ली। अब मैं डेवलपमेंट के लिए रेडी हूँ।
अब वही सेम मैंने Web Development के केस में बताया कि आपको ये तीन चीजें कहाँ से पढ़नी है, H T M L, C S S and JavaScript. तो इसके लिए भी हमने एक वीडियो बनाई थी और उसमें रिसोर्सेज दिए थे कि आपको Web Development कहाँ से पढ़ना है, सी एस एस कहाँ से पढ़नी है, आपको एच टी एम एल कहाँ से पढ़नी है, रिसोर्सेज आपको मिल जाएंगे, आपको जावास्क्रिप्ट कहाँ से पढ़नी है, रिएक्ट कहाँ से पढ़नी है, ये सारी चीज़ें हमने उस वीडियो में डिस्कस की है। तो ये भी I don't think कि मेरे को ये बताने की आपको ज़रूरत है कि आप कहाँ से पढ़ोगे, तो समझ में आ रही होगी। जो जो चीज़ें मैंडेटरी होंगी जो हमने नहीं डिस्कस की हैं वो डेफिनेटली हम बताएंगे, क्योंकि अननेसेसरी हम क्यों टाइम वेस्ट करें। आपको ये सारी वीडियो रिफ्लेक्ट हो रही होंगी, उनका रिसोर्सेज और उनका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वहां से आप रिसोर्सेज जाके डाउनलोड कर लेना, बहुत ईजी है, है ना। आप देखो बैकएंड की बात करूं मैं तो यहाँ पे बैकएंड में क्या है कि मैं क्या पढ़ रहा हूँ, जेएसपी, सर्वलेट एंड फ्रेमवर्क्स। हाँ, जेएसपी सर्वलेट आप यहाँ पे जाना, जो मैंने लिंक, अब आप देखोगे आप कहोगे कि अश्विन ठीक है वीडियो का डिस्क्रिप्शन तो है, लेकिन अगर मेरे को अच्छे से पता चल जाए कहाँ से लेना है तो ये कमेंट पे क्लिक करना और ये लिंक है इसको कॉपी पेस्ट कर देना, आपको वो वीडियो पर डायरेक्ट जंप कर जाओगे। बढ़िया, perfect. Same goes for web development. अब ये जेएसपी एंड सर्वलेट आप ये जावा फंडामेंटल वीडियो से पढ़ लेना जो एडवांस जावा है। फ्रेमवर्क्स की बात आती है तो हम इसमें क्या डिस्कस करते हैं कि RESTful, Spring and Spring Boot. तो यहाँ पे मैंने कमेंट कर रखा है और आपको एक वीडियो रिफ्लेक्ट हो रही है, वहां पे हमने पूरा Roadmap एक रिसोर्सेज के साथ कंप्लीट किया है, आप वो यहाँ से पढ़ सकते हो। ठीक है, अब यहाँ तक मेरा आधी चीजें कंप्लीट हो चुकी हैं। ठीक है, आप एक अच्छे Web Developer बन चुके हो, java Web Developer अगर मैं मिक्स करूं तो, क्योंकि आपको जेएसपी सर्वलेट एंड ऑल ये आता है, आप एक स्टैंड अलोन एप्लीकेशन बना सकते हो बढ़िया सी, जिसका एक इंटरफेस होगा जो कि बहुत ही मीडियम सा होगा, मतलब इतना अच्छा देखने वाला नहीं, बट हाँ आप बेसिक सी जैसे लॉगिन फॉर्म वगैरह बना सकते हो। ठीक है, आप चलो आप चलते हैं रिलेशनल डेटाबेस की तरफ। एक java developer के लिए मैंने ये MySQL वाली भी वीडियो में बोला था, जावा में भी बोला था, जितना टाइम मैं एक जावा में कोड को लिखने में करूंगा उतना ही टाइम मैं एक रिलेशन डीबी में क्वेरीज, हमारे प्रोसीजर्स, इन सबको लिखने में टाइम बिताता हूं मैं। तो ये उतना ही इंपॉर्टेंट है जितना आपके लिए कोड इंपॉर्टेंट है। चलो जी, अब इसमें मैं क्या-क्या पढ़ सकता हूं, ये भी मैंने एक वीडियो बनाई है, आप जाओगे कमेंट पे क्लिक करोगे और आपको वीडियो रिफ्लेक्ट हो रही होगी, वहां से रिसोर्सेज देख लेना और देख लेना कैसे मेरे को MySQL मास्टर करना है। चलो जी, परफेक्ट। अब एसक्यूएल पढ़ो, ठीक है। देखो ये मैंने यहाँ पे क्यों मेंशन की है सारी चीजें, because ये ना MySQL हो गया, PostgreSQL हो गया, Oracle हो गया, ये MySQL and Oracle ये सारे एक सॉफ्टवेयर्स हैं कि Oracle developer and all, ये क्या करते हैं आपको एक SQL run करने का एक इंटरफेस दे देता है। आप एक अपने डीबी को देख पाते हो without executing a command from the command को आप कमांड प्रॉम्प्ट पे एग्जीक्यूट किए बिना आप ये देख पाते हो, इंटरनली करता वही है, लेकिन हमें एक, एक यूजर इंटरफेस मिल जाता है। तो आप चाहे या फिर MySQL करो या फिर आप Oracle करो, बात एक ही है, ठीक है, बट आपको SQL आनी चाहिए, ये एक, एक लैंग्वेज है, ठीक है।
अब बात आती है फ्रंट एंड की। देखो यही चीज़ें यहाँ पे हमने बेसिक में कंप्लीट की थी, ठीक है, H T M L C S S. अब मैं फ्रेमवर्क्स की बात करूंगा यहाँ पे कि मुझे फ्रेमवर्क में क्या आना चाहिए, एंगुलर एंड रिएक्ट। तो फ्रेमवर्क का भी मैंने ये वीडियो, वो सेम वीडियो Web Developer वाली वहां पे बता रखा है कि आप एंगुलर या रिएक्ट कैसे पढ़ोगे और कहां से पढ़ोगे, यहां जाके देख लेना आप, ठीक है। अब बात आती है मुद्दे की कि हमने यहां तक तो देख लिया कि चलो ये सारी चीजें मेरे कंप्लीट हो गई, आपने अश्विनी बता रखा है, इसके आगे हम कैसे करेंगे। देखो वर्जन कंट्रोल में आप गिट पढ़ोगे और गिट में आप ये सारी चीजें बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही एक डेवलपर के लिए बहुत ही ज्यादा बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं कि ब्रांचिंग हो गया आपका, मर्जिंग हो गया, रिजॉल्व कंफ्लिक्ट हो गए, और आपकी जो कोलैबोरेटिंग होता है ना कि दूसरी चीजों से आप काम कर रहे हो, मतलब बहुत लोगों के साथ काम कर रहे हो, तो कैसे गिट के साथ काम करोगे, 24 लोगों की टीम है तो कैसे काम करोगे। तो वो सारी चीजें कि दिन में जब मैं पहली बार लॉग इन करता हूं तो मैं पुल क्यों लूंगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप करके देखना, अगर आप डेवलपर हो तो आप समझ रहे होंगे मेरी बातों को। चलो अब बात करते हैं टेस्टिंग की। अब आपके मन में आ रहा होगा अश्विनी मैं तो एक full stack developer बनने की कोशिश कर रहा हूं, आप मुझे टेस्टिंग क्यों बता रहे हो, है ना भैया, ये टेस्टिंग क्यों चल रही है। देखो एक डेवलपर के लिए जितना इंपॉर्टेंट आपका एक कोड होता है, आप उसको लिखते हो, उतना ही इंपॉर्टेंट उस कोड को टेस्ट करना होता है। और उसको टेस्ट करने के लिए आप यूनिट टेस्ट लिखते हो, बिकॉज आप जितनी भी कोड बनाओगे, हम हमेशा कोशिश करते हैं कि कोर्स को हम बिल्कुल हम सॉरी हम अपने कोड को हम लूजली कपल्ड बनाएं, ताकि मैं जब भी यूनिट टेस्टिंग करूंगा तो मैं एक एक यूनिट के हिसाब से कर पाऊं। इसलिए हमारे फ्रेमवर्क्स आए, उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट लेयर्स पे डिवाइड कर दिया कि डाओ हो गया, हमारा डेटाबेस लेयर हो गई, हमारी कंट्रोलर हो गया, ये सारी लेयर्स हैं ताकि मेरी यूनिट टेस्टिंग हो पाए। बहुत बड़ा गेम है, ठीक है, आप समझोगे जब करोगे सब चीज़ों को। अब यूनिट टेस्टिंग के लिए मेरा जे यूनिट यूज होता है और अब ऑटोमेशन के लिए मेरा सेलेनियम यूज होता है। ये आप पढ़ो या मत पढ़ो, ये आपकी मर्जी है, पर मेरा इंटरेस्ट है तो मैंने कर लिया था। अब मोकितो क्यों यूज होता है कि मेरे को कोई भी एक चीज जब दूसरी चीज से डिपेंडेंट होती है और मेरे को वो रिस्पॉन्स चाहिए तो मैं उसको मॉक कर देता हूँ। जैसे आप समझो कि आप किसी को डमी रिस्पॉन्स प्रोवाइड करवा देते हो, उसको मॉक कहते हैं, ठीक है। अब सेम चीज आ रही होगी कि भैया यार हम तो फुल स्टैक कर रहे हैं, आप डेवऑप्स से क्यों जा रहे हो। देखो एक जावा डेवलपर के लिए जब भी आप किसी एक ऑर्गेनाइजेशन में काम करोगे, मैं उन कंपनीज की बात नहीं कर रहा जिन पे लाखों करोड़ों की फंडिंग होती है, मैं बात कर रहा हूँ एक स्टार्टअप की, एक मिड लेवल कंपनी की। तो वहां पे अलग से कोई डेवऑप्स की टीम नहीं होगी, होगा भी ना तो एक दो बंदा डेवऑप्स का होगा और वो 24 घंटे आपके साथ नहीं होगा। तो आपको जितनी जल्दी चीजें आती हैं डेवऑप्स की, आप उतना ही ज्यादा ग्रो करोगे। और डेवऑप्स को सीखने के लिए आपको networking, Linux, Python, Docker, Kubernetes, CI/CD, ये सारी चीजें लगेंगी। बट हाँ, मैं चाहता हूं कि ये आप बाद में करो जब आपको 3 से 4 साल का एक्सपीरियंस हो जाए। अभी मत करना वरना सारे दिमाग की खिचड़ी हो जाएगी और कुछ नहीं समझ में आएगा। समझ में आ रहा है?
अभी करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और बात आती है क्लाउड की। आजकल जावा डेवलपर के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, मैंडेटरी हो गया, हर कंपनी पूछने लगी है ए डब्ल्यू एस और अजोर में से आपको क्या आता है। तो ये भी मैं अभी रिकमेंड नहीं करूंगा, जब आपको एक डेढ़ साल का एक्सपीरियंस हो जाए तब कर लेना। अगर आपको आता है तो वेल एंड गुड है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट हाँ एक डेढ़ साल के एक्सपीरियंस के बाद कर सकते हो उसको। अब बात आती है कि चलो जी अब मेरे को करनी कहाँ से अच्छा नहीं ये सारी चीज़ें, तो pdf खोल लो, Java full stack, web development, back end, relation, front end, ये सारे मैंने यहाँ पे कमेंट में दे रखे हैं, कहीं कुछ भी देने की जरूरत नहीं है। कमेंट से नहीं देखना तो डिस्क्रिप्शन से देख लेना, ठीक है, परफेक्ट, कोई टाइम वेस्ट नहीं करना ज़्यादा। अब बात आती है वर्जन कंट्रोल की। आप देखो, मैं वर्जन कंट्रोल की बात करूं तो यूरेका की एक छः घंटे की वीडियो है, बढ़िया से पढ़ना, थ्योरेटिकल प्रैक्टिकल सब कुछ बहुत अच्छे से बता रखा है। फिर वहीं एक लीला की ना पूरी प्लेलिस्ट है, ठीक है। अब लीला के नाम से लड़की मत समझ लेना, ठीक है, <laughs> लड़के का ही कोर्स है, कहीं तुम चले जाओ खोलने के लिए। अब लीला की एक प्लेलिस्ट है, यहां से आप पढ़ लेना, ओके। अब टेस्टिंग जे यूनिट, जे यूनिट आपको कहाँ से पढ़नी है? सिंपल लर्न का फिर से वही एक ग्यारह घंटे का शायद या फिर छः घंटे का कोर्स आप पढ़ना, जे यूनिट बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। यूरेका का भी उतने ही ग्यारह घंटे का कोर्स है, सेलेनियम का एकदम से बिंज वॉच कर सकते हो इसको, एक तरफ से कंप्लीट कर देना। देखो मोकितो का एक कोर्स है छः घंटे का, दिनेश का, इससे अच्छा कोर्स मेरे को पूरे यूट्यूब पे नहीं लगता, क्योंकि देखो मोकितो का क्या है ना, इतना कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, when and then में चीज़ें चलती हैं इसमें, और ये आपको ऐसे कहीं भी पूरी चीज़ें नहीं मिलेंगी, आपको जब तक एक्सपीरियंस नहीं होगा करते करते आपको चीज़ें समझ में आ जाएंगी। लेकिन ये बेस्ट है जो मैंने यहाँ पे दिया, आप यहाँ से एक पूरा, एक पूरा Roadmap सीख सकते हो, पूरा एक फुल स्टैक सीख सकते हो यहाँ से। तो ये चीज़ें मैंने आपको दी, ये हम पहले से देख चुके हैं, ये डाउनलोड कर लेना आप, और ये हमने अभी सीखा, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ मैं आपको दे दूंगा। I hope इस वीडियो से आपके जितने भी सारे डाउट्स हैं फुल स्टैक को लेके, जावा फुल स्टैक को लेके, वो क्लियर हो रहे होंगे। पता चल रहा होगा कि आपको एक जावा डेवलपर के लिए कितनी सारी चीज़ें सीखनी है, और ये सारी चीज़ें एक साथ में नहीं आएंगी। आप स्टार्ट करो। I am having a more than four year five year of experience, ये तब जाके मुझे अभी चीज़ें आई हैं, ठीक है। तो इतना टाइम लगेगा आपको, अगर आप बहुत फास्ट चल रहे हो तो आपका ये जल्दी हो जाएगा, ठीक है। तो करते रहो चीज़ों को। बाकी अगर मुझसे कोई डाउट है, मेरी कोई हेल्प चाहिए तो जस्ट कमेंट में लिख दो, मैं डेफिनेटली रिप्लाई करूंगा। अगर हाँ वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करके जाना। इस वीडियो पर हम एम रखते हैं वन थाउजेंड लाइक और कंप्लीट कर देना, ठीक है। चलो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में किसी और टॉपिक के साथ में। Take care, bye bye.